आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। मेरा नाम है prabhat tiwari, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों prabhat tiwari study iq पे। दोस्तों जैसा कि मालूम होगा कि delhi police constable भर्ती 2021 का दोस्तों फिजिकल समापन की ओर बढ़ रहा है और लगभग लोगों का दोस्तों फिजिकल हो चुका है, मैक्सिमम लोगों का। कुछ गर्ल्स जो है दोस्तों उनका फिजिकल बचा हुआ है और जिनका दोस्तों बारिश के कारण फिजिकल नहीं हो पाया है उन्हीं का फिजिकल बचा हुआ है। और दोस्तों फिजिकल जैसे जैसे ख़त्म हो रहा है लोगों के मन में कट ऑफ से उत्सुकता जागती जा रही है और आपके रिजल्ट डेट से उत्सुकता जागती जा रही है और मेडिकल डेट से उत्सुकता जागती जा रही है। हर चीज़ में दोस्तों आपकी उत्सुकता बढ़ती जा रही है। तो जानेंगे दोस्तों आपका रिजल्ट कब आएगा, मेडिकल कब होगा और मेडिकल पहले होगा या फिर फिजिकल क्या होगा, सब चीज़ों के बारे में दोस्तों डिस्कस करेंगे। इससे पहले दोस्तों डिस्कस करें, सबसे पहले बताना चाहता हूं जो लोग चैनल पर नए हैं दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय समय तक पहुंचता रहे। और दोस्तों दिल्ली पुलिस का ऑफिशियल नोटिस क्या है उसको भी दिखाएंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ यूट्यूब के इतिहास का मात्र दो दिन बचा है दोस्तों, दो दिन और आपका सर्वे चलेगा, उसके बाद आपके लिए फाइनल कट ऑफ की वीडियो आ जाएगी। तो जो लोग इस सर्वे में भाग नहीं लिए हैं तो प्लीज़ इस सर्वे में भाग लीजिए। अभी तक दोस्तों साढ़े छः हज़ार लोगों का दोस्तों फीडबैक आ चुका है, जिनमें से दोस्तों पाँच हज़ार ऐसे लोग हैं जिनका फिजिकल क्लियर हो चुका है और उनका पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक क्लियर हो चुका है। तो जो लोग अभी तक इस महारेस में भाग नहीं लिए दोस्तों, कट ऑफ की महारेस में, प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप जाइए कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट करिए और उसमें अपने मार्क्स लिखिए, कैटेगरी भी लिखिए और कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं। दोस्तों सबसे पहले आइए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन को दिखाते हैं जो दिल्ली पुलिस की आपको ऑफिशियल साइट पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। चलिए हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पहले देखते हैं। It is hereby informed that the physical insurance and measurement test which will schedule to be held tomorrow on बीस सात इक्कीस will now be held as per following schedule. तो यहाँ पर दोस्तों जिनका, ठीक है, यहाँ पर जिनका बीस तारीख को फिजिकल था उसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है दिल्ली पुलिस ने, ठीक है। यहाँ पर लिखा है फॉर पीटीएस झरोदा कलान, यहाँ झरोदा कलान का जो है शेड्यूल दे दिया है अट्ठाईस सात को, ठीक है। जिनका कल था बीस तारीख को था उनका अट्ठाईस तारीख को झरोदा कलान ग्राउंड वालों को दे दिया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया है पीटीएस वजीराबाद का, वजीराबाद का जिनका दोस्तों कल था यानी बीस तारीख को इनका दे दिया, कहाँ दे दिया, उनतीस तारीख को इनको डेट दोबारा मिल गई है, ठीक है दोस्तों। और आरटीपीसीआर के भी बारे में यहाँ पर साफ साफ जिक्र कर दिया है। और यहाँ पर जिनका एनपीएल गर्ल्स ग्राउंड पर था फॉर स्पोर्ट्स ग्राउंड एनपीएल तीस सात दो हज़ार इक्कीस, जिनको बीस तारीख का फिजिकल था उनका तीस तारीख को डेट मिल गया है। जिनको पता नहीं है प्लीज़ इस इन्फॉर्मेशन को जान लीजिए, उसके बाद हम बताएंगे कि आपका फिजिकल और मेडिकल की डेट कब है, ठीक है। और यहाँ पर एक बात साफ साफ मेंशन कर दिए हैं, क्या मेंशन किया दोस्तों, candidate will have to product fresh R T P C R report COVID nineteen which we Should be not be more than twenty seventy four seventy two hours. तो यहाँ पर साफ साफ कह रहे हैं कि जो आपकी कोविड रिपोर्ट होगी R T P C R report, ये बहत्तर घंटे से पुरानी नहीं होगी। और जो लोग काफ़ी सारा ये क्वेश्चन पूछ रहे थे कि क्या मेरा एडमिट कार्ड दोबारा जारी किया जाएगा, जी नहीं, दिल्ली पुलिस ने साफ साफ कह दिया है कि आपका एडमिट कार्ड दोबारा नहीं जारी किया जाएगा। जो भी आपका एडमिट कार्ड, यहाँ पर लिखे हैं दोस्तों, the admit card already issued for the dated बीस सात, यानी इनका कहना है कि बीस सात जो इक्कीस को आपका एडमिट कार्ड इशू किया गया है वही आपका वैलिड रहेगा और इनको यही लेकर जाना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों दिल्ली पुलिस की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था ये इन्होंने जारी कर दिया। दिल्ली पुलिस की साइट पर दोस्तों ये नोटिस आपको मिल जाएगा। अब चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं जो आपके मेन मुद्दे की बात करते हैं कि दोस्तों आपका फिजिकल का दोस्तों जो फिजिकल ख़त्म होगा दोस्तों ये कब तक ख़त्म होगा, तो मैं मान के चल रहा हूँ दोस्तों आपका जो रिजर्व डे को मिलाकर मान के चलिए आपका पाँच तारीख तक, ठीक है, पाँच तारीख मैक्सिमम दोस्तों। अब मैं मान रहा हूँ कि इकतीस जुलाई तीस जुलाई तक ही खत्म हो जाएगा, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ दोस्तों पाँच जुलाई तक आपका फिजिकल हो जाएगा, क्योंकि अभी बारिश का दोस्तों हो सकता है कि बारिश आगे भी आ जाए, जिस दिन फिजिकल का डेट रखे हैं तो बढ़ सकती है। मैं मान रहा हूँ मैक्सिमम दोस्तों आपका तीस जुलाई तक मान रहा हूँ, फिर भी पाँच जुलाई पाँच अगस्त मान लिया, ठीक है, तो वहाँ तक फिजिकल चलेगा। अब दोस्तों बात करते हैं जब आपका फिजिकल चलेगा उसके बाद फिजिकल का दोस्तों रिजल्ट तैयार करने में कम से कम दोस्तों, मैं कम से कम कह रहा हूँ दोस्तों, दिल्ली पुलिस को एक महीने का समय लग जाएगा, ठीक है, एक महीने पूरा अगस्त का महीना खा जाएंगे दोस्तों ये आपका फिजिकल का दोस्तों रिजल्ट प्रिपेयर करने में, ठीक है, फिजिकल का रिजल्ट दोस्तों प्रिपेयर करने में पूरा एक महीना खा जाएंगे। और उम्मीद है दोस्तों ये अगस्त का पूरा महीना ले जाएंगे और सितंबर के सिकंदर सितंबर के दोस्तों सेकेंड वीक में आपको चौदह से पंद्रह सितंबर, ठीक है, चौदह से पंद्रह सितंबर के बीच में आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2021 का फिजिकल का रिजल्ट दोस्तों आपको देखने के मिल सकता है। अब ये दोस्तों कई लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि पहले दोस्तों मेडिकल होगा या फिर आपका मेरिट लगेगी, तो इस क्वेश्चन को भी जान लीजिए। जब दोस्तों चौदह और पंद्रह को आपका फाइनल मेरिट लग जाएगी दोस्तों, चौदह या पंद्रह तारीख को, ठीक है, चौदह या पंद्रह सितंबर को आपको फाइनल मेरिट लग जाएगी, तो वहाँ पर सबसे पहले दोस्तों मेरिट लगाएंगे, सबसे पहले मेरिट लगाएंगे, जितने लोग दोस्तों सिलेक्ट होंगे उनको शॉर्ट लिस्टेड करेंगे, उसके बाद उनका फिजिकल होगा दोस्तों। अब यहाँ कई लोग सोच रहे होंगे कि सर मेडिकल में कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा, ठीक है, यानी मेडिकल के लिए कितने कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको बुलाया जाएगा, कि, कितने कैंडिडेट को कॉल किया जाएगा, ठीक है। तो मैं दोस्तों बताना चाहता हूँ, पिछली बार जो हुआ था बात दोस्तों वही बताना चाहता हूँ और इस बार भी वही होगा, क्योंकि दोस्तों जानते हैं कि एस एस सी जी डी, ठीक है, एस एस सी जी डी के बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। एस एस सी जी डी 2018 की वैकेंसी के बारे में, उसमें एक लाख आठ हज़ार लोगों का मेडिकली फिट कर दिए थे, लेकिन बाद में वही हंगामा चलता आ रहा है कि उनका कहना है कि अगर हमको मेडिकली फिट किए हैं तो फिर हमें पूरी ज्वाइनिंग दीजिए, क्योंकि आपके पास पोस्ट भी वैकेंट है। तो यहाँ पर भी दोस्तों यही करेंगे, आपका पहले जो है मेडिकल नहीं कराएंगे, ठीक है, सॉरी, पहले मेडिकल नहीं कराएँगे, पहले आपका जो है एक जो शॉर्ट लिस्टेड जो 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 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट में रहेंगे और जितनी वैकेंसी है दोस्तों अट्ठावन सौ प्लस के वैकेंसी आपकी, अट्ठावन सौ प्लस आपकी वैकेंसी है, उतने ही कैंडिडेट का दोस्तों मेडिकल में सिलेक्शन होगा। इस बात को दोस्तों कान खोल कर सुन लो। अब ये कई लोग सोच रहे होंगे, कई लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर जब अट्ठावन सौ लोगों का ही बुलाएँगे जितना सीट है, तब जो मेडिकल में हटेंगे या फिर छटेंगे उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या सीट खाली चले गई चली जाएगी? तो जी नहीं दोस्तों, ये दोस्तों जो आपका सीट जाएगी ये बिल्कुल खाली नहीं जाएगी। ये क्या कर रहे हैं दोस्तों, दस परसेंट लोगों को क्या कर रहे हैं, दस परसेंट लोगों को वेटिंग लिस्ट में डाल देंगे, ठीक है, दस परसेंट लोगों को वेटिंग लिस्ट में डाल देंगे। अगर कोई बंदा मेडिकल में अनफिट हो जाता है तो जो दस परसेंट रखे हैं ऊपर से दोस्तों जिनके ज़्यादा मार्क्स हैं उन्हीं को दोस्तों मेडिकल के लिए बुला लेंगे और जैसे जैसे सीटें इनको कम पड़ेगी ये उसी दस परसेंट में से बुलाते चले जाएँगे। तो ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि पहले मेडिकल होगा या फिर दोस्तों पहले आपका मेरिट लगेगी। तो मैंने बता दिया सबसे पहले आपकी मेरिट लगेगी, मेडिकल बाद में होगा। अब दोस्तों ये कई लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर कि मेडिकल की डेट क्या होगी। तो मेडिकल की डेट दोस्तों मैं बता देता हूँ, पंद्रह सितंबर तक तो दोस्तों आपके कोई भी चांस नहीं कि आपका रिजल्ट जारी हो, कोई भी दोस्तों किसी भी कीमत पर पंद्रह सितंबर से पहले आपका मेडिकल नहीं हो सकता। और हाँ आ, दोस्तों आ, मैं मान के चल रहा हूँ आपका अक्टूबर के, ठीक है, अक्टूबर के फर्स्ट वीक से आपका मेडिकल स्टार्ट हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट दोस्तों श्योरिटी के साथ कहता हूँ कि आपका जो है अक्टूबर के फर्स्ट सप्ताह में आपका जो है ये मेडिकल की प्रक्रिया चालू हो जाएगी और कम से कम दोस्तों आपके पंद्रह से बीस दिन चलेंगे। हर दोस्तों मेडिकल हॉस्पिटल में आपका मेडिकल होगा तो वहाँ पर पंद्रह से बीस दिन तक आप, आपका मेडिकल होगा, ये मैं कह सकता हूँ। अब कई लोग ये पूछ रहे थे सर पिछली बार क्या हुआ था दोस्तों, वैकेंसी आई थी साढ़े चार हज़ार की समथिंग वैकेंसी आई थी पिछली बार की दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में, लेकिन उसमें चौदह से पंद्रह सौ पोस्ट बढ़ा दिया गया था। तो इस बार बच्चे यही काफ़ी सारा डिमांड कर रहे हैं कि दिल्ली पुलिस में देखो पाँच साल बाद आपकी वैकेंसी आई है, तो ऐसा नहीं है कि इनके पास केवल अट्ठावन सौ सीटें सीटें बहुत है दोस्तों, अभी इनके पास मैक्सिमम पाँच से छः हज़ार सीटें और रिजर्व पड़ी हुई हैं। लेकिन दोस्तों कई लोग कह रहे थे कि सर क्या सीटें बढ़ा देंगे। देखो देखो दोस्तों ये आपकी जो गवर्नमेंट है बहुत ही मैं कह सकता हूँ सही नहीं है, क्योंकि ये कम से कम लोगों को रोज़गार देना चाहती है। आपने एसएससी जीडी की भर्ती में देखा पच्चीस हज़ार कोई पोस्ट होती है, पच्चीस हज़ार इतना बड़ा सेना है हमारा। हर जगह दोस्तों मैं बताता हूँ सेना में, ठीक है, पैरामिलिट्री फोर्स लेकर हर जगह सेना में जवानों की कमी है। अट्ठारह अट्ठारह घंटे बारह बारह घंटे ड्यूटी करते हैं। जो मेरे सर लोग हैं वो बताते हैं कि बेटा मैं अट्ठारह अट्ठारह घंटे सोलह सोलह घंटे ड्यूटी करता हूँ, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पोस्ट की कमी है, बट ये जो सरकार है ये पूरा ज्वाइनिंग नहीं कराना चाहती है। तो दोस्तों मान के चलिए नब्बे परसेंट ये चांस है कि आपकी वैकेंसी बढ़ने के बहुत कम चांस है, ठीक है। अगर वैकेंसी बढ़ जाती है तो मैं भी कामना करता हूँ आपकी वैकेंसी बढ़ जाए, लेकिन वैकेंसी बढ़ने के दोस्तों बहुत ही कम चांस है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना और आप लोग प्लीज़ मेडिकल की तैयारी करिए। और प्लीज़ यार जो ये मैंने मुहिम चलाई है दोस्तों आपके लिए कि आप लोग जुड़कर अपने कमेंट मेंशन करिए कि आपके कितने मार्क्स बने हैं, क्योंकि 25 तारीख का जो कट ऑफ का वीडियो आएगा दोस्तों, मैं सोचता हूँ एग्जैक्ट कट ऑफ आए और आप लोग जो मुझ पर इतना यकीन भरोसा कर रहे हैं तो मैं उस पर खरा उतर सकूँ। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही, यही थी सूचना, यही थी दोस्तों आपकी मेडिकल से जानकारी, यही थी दोस्तों आपके जो एक्सटेंडेड हुआ है आपका, एक्सटेंड हुआ है आपका जो फिजिकल का डेट, वही थी जानकारी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसको मैंने दिखा दिया। जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, मस्त रहिए, डीमोटिवेट कभी ना होना। अगर किसी भाई का, ठीक है, इस वैकेंसी में नहीं होता, बहुत सारी वैकेंसी है, ग्रुप डी की वैकेंसी है।